नमस्ते साथियों, मैं Bambooram एग्रो प्राइवेट लिमिटेड से रजत। ये आप देख रहे हैं बंबुसा बालकुआ का पौधा है, जो कि अपनी काफ़ी अच्छी हाइट ले चुका है। पंद्रह से बीस फुट का पौधा पहुँच चुका है, जो कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इसकी। ये एक साल का ही हुआ है अभी तक, ये पिछले जनवरी में इसका प्लांटेशन किया हुआ था हमने, और ये काफ़ी अच्छी हाइट पे पहुँच चुका है। और ये काफ़ी पथरीली ज़मीन पे लगा हुआ है, ये कोपरे वाली ज़मीन पे लगा हुआ है, जहाँ पे कभी खेती नहीं हुई है, उस पर खेती होती भी नहीं है। ये आप देख सकते हैं, ये जो आप देख सकते हैं, ये आइए मैं इनकी आपको ग्रोथ के बारे में बताता हूँ। ये अभी एक मंथ पहले ही ये वाला शूट निकला है, जो कि साढ़े चार से पाँच फुट का पहुँच चुका है। ये <clears throat> इसने काफ़ी अच्छी हाइट ली है, जो कि आप देख सकते हैं। ये हमने इसकी टहनियाँ छड़वा दी थी, जिससे ये इसकी शूट्स पे काफ़ी असर पड़ा है। ये हमने एक ट्रायल किया था, ये इसकी टहनियाँ छड़वा के, तो इसकी जो रूट सिस्टम है ये काफ़ी अच्छी डेवलप हुई है और इसने काफ़ी अच्छे शूट्स निकाले हैं, जो कि आप देख सकते हैं। ये पांच शूट्स आप देख सकते हैं, जो कि ये एक तो अभी एक मंथ पहले ही आया हुआ है और एक ही अभी पंद्रह दिन पहले निकला हुआ है। ये भी काफ़ी अच्छी हाइट ले चुका है। और हमने ये पौधे टू पौधे का डिस्टेंस काफ़ी कम रखा है, चार फीट का रखा है। बाकी ये ऐसे हम बारह फीट की गली देते हैं, जो कि इंटरक्रॉपिंग के लिए रहता है, पर हमें इंटरक्रॉपिंग करना नहीं था, इसलिए हमने चार चार फीट के डिस्टेंस पे पौधे लगाए, जो कि काफ़ी अच्छा व्यू दे रहे हैं। और हमें पीछे डेंस भी चाहिए था, इस वजह से हमने <clears throat> कम गैप दिया है बीच में। और ये जो जो कि जिसकी प्रूनिंग नहीं हुई है वो आप देख सकते हैं, ये काफ़ी घना होता जाता है और इसकी ग्रोथ में भी थोड़ा सा हल्का सा वो असर पड़ता है, जिससे कि इसके नए शूट्स निकलने में और इसकी हाइट ग्रोथ में फ़र्क पड़ता है, जो कि हमने स्टाइल से क्लियर कर लिया, क्योंकि इसके बाद इसका शूट्स भी अच्छा आया है और इसकी ग्रोथ भी अच्छी हो रही है, जो कि आप देख ही सकते हैं। और काफ़ी पौधों में ऐसे शूट्स आए हैं, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये जैसे कि अब ये तीन दिन पहले का ही शूट्स है, जो कि अभी अभी निकला है और ये काफ़ी अच्छा निकल रहा है। ये जो आप देख सकते हैं, ये सारे बंबुसा बालकुआ के पौधे हैं और ये आधे एकड़ में इनके हमने <clears throat> ट्रायल बेसिस पे लगाए हुए हैं। ये साढ़े चार सौ, पाँच सौ पौधे लगे हुए हैं, जो कि सभी ने काफ़ी अच्छी हाइट ली हुई है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। अभी इनकी छटाई नहीं की हुई है, ये हमने अभी इन्हीं इन्हीं पौधों की छटाई की हुई है, जो कि इनका <clears throat> इनमें काफ़ी अच्छे शूट्स वगैरह निकल रहे हैं। तो अभी ये एक सभी की हम छटाई करवा देंगे, जिससे सभी की ग्रोथ में काफ़ी असर पड़ेगा। धन्यवाद।